नमस्कार दोस्तों, इसी हफ्ते में मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान प्रोविंस है वहाँ का जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट है जिसका नाम है ग्वादर पोर्ट, वहाँ पर बलोची मिलिटेंट्स ने अटैक किया था। आपको पता है कि सीपैक के नज़रिए से यानी कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के नज़रिए से सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ग्वादर था, इसीलिए ये बलोची मिलिटेंट्स ने उसको निशाना बना करके वहाँ पर अटैक किया था। इसी हफ्ते की बात है और आज की खबर ये आ रही है कि फिर से पाकिस्तान का जो Second Biggest Naval Base है उसके ऊपर इन्हीं बलोची मिलिटेंट्स ने अटैक कर दिया है। और इसमें बताया ये जा रहा है कि जो बलोची मिलिटेंट्स ने अटैक किया है इसमें चार जो मिलिटेंट्स घुसे थे पाकिस्तान के नेवल बेस के अंदर में, उन चारों को मार दिया गया है। और इसमें अलग अलग क्लेम्स है अपने, पाकिस्तान क्लेम करता है कि कोई भी नुकसान नहीं हुआ पाकिस्तान को, हालांकि ये जो ये मिलिटेंट ग्रुप है वो क्लेम करता है कि पाकिस्तान के बहुत सारे लोग उसमें मारे गए हैं। इस बार जो ये अटैक किया गया है पाकिस्तान के सेकंड लार्जेस्ट नेवल बेस पर किया गया है जो कि turbat में है। और ये जो turbat है ये एक्चुअल में बलूचिस्तान प्रोविंस में ही पड़ता है। और अगेन ये जो अटैक किया गया है सेम एज it is जो पहला अटैक किया गया था ग्वादर में, सेम उन्हीं ने ही यानी कि मजीद ब्रिगेड ने इसकी पूरी जिम्मेदारी ली है। और जो मजीद ब्रिगेड है वो एक्चुअल में बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है बलोच लिबरेशन आर्मी का। अब देखो ये जो बलोच लिबरेशन आर्मी है इसका सुसाइड स्क्वाड आप समझ लो मजीद ब्रिगेड को, यानी कि मजीद ब्रिगेड के जो फाइटर्स होते हैं वो एक सुसाइड स्क्वाड की तरह काम करते हैं। और वो ग्वादर में भी गए थे तो वो बिल्कुल घुस गए थे और वहाँ पर अटैक किया था। हालांकि बाद में ये मजीद ब्रिगेड के वो चारों मिलिटेंट्स जो हैं वो मारे गए थे। सेम यहाँ पर भी हुआ है, जब ये turbat में घुसे हैं अंदर, इन्होंने अटैक कंडक्ट किया है तो वहाँ पर ये जितने भी मिलिटेंट्स घुसे थे उनको मार दिया गया है। अब इसमें जो ये बलोच लिबरेशन आर्मी है ये अभी लार्जली बेस्ड है अफगानिस्तान के अंदर में और बड़ी मात्रा में इनको अफगानिस्तान की तालिबान सरकार से मदद मिल रही है पाकिस्तान के गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ने में। अब क्लेम ये किया जा रहा है दोनों साइड से, बलोच लिबरेशन आर्मी ये क्लेम कर रही है कि जब हम अंदर घुसे हैं तो कम से कम हमने एक दर्जन पाकिस्तानी जो पर्सनल्स थे उनको मारा है turbat के नेवल स्टेशन में। हालांकि पाकिस्तान ऑफिशियल्स का ऐसा कहना है कि सिर्फ एक पैरामिलिट्री जवान जो है वो शहीद हुआ है, बाकी किसी को कुछ भी नहीं हुआ है, बाकी कोई नुकसान नहीं हुआ है। तो अपने अपने क्लेम से ऑब्वियसली आपको पता है पाकिस्तान का जो क्लेम होता है सारा फेक ही होता है, वो तो बहुत सारे अपने डेटा अपने न्यूज़ को छुपा देते हैं। तो उनके अखबार में यहाँ तक कि इसकी पुष्टि भी नहीं की गई है कि ऐसा कोई अटैक हुआ है। हालांकि दूसरी तरफ से पाकिस्तान के ऑफिशियल्स ऐसा मान रहे हैं कि हाँ ऐसा अटैक कंडक्ट किया गया है। अब ये समझना ज़रूरी है कि अटैक एक्चुअल में हुआ क्यों है और बलोच लिबरेशन आर्मी लड़ क्यों रही है। देखो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो ये बलोच लिबरेशन आर्मी है इनका मेन मुद्दा बलूचिस्तान का जो प्रोविंस है उसको पाकिस्तान से अलग करवाना है। क्यों अलग करवाना है? क्योंकि ये आर्मी ऐसा मानती है या बलूचिस्तान के नॉर्मल लोग भी ऐसा मानते हैं कि बलूचिस्तान अगर आप देखो तो सबसे ज़्यादा एनर्जी रिच प्रोविंस है पूरे पाकिस्तान के अंदर में, सबसे ज़्यादा मिनरल्स बलूचिस्तान के अंदर में है, फिर भी बलूचिस्तान सबसे गरीब प्रोविंस है पूरे पाकिस्तान का।
बलोची लोगों को उनके राइट्स नहीं मिलते, यहाँ तक कि बिजली तक नहीं है बलूचिस्तान में आज भी प्रेजेंट टाइम में। और इसीलिए जो वहाँ के यूथ है वो पूरे सरकार के खिलाफ खड़ा हो गया है और वो बड़ी मात्रा में बलोच लिबरेशन आर्मी को ज्वाइन करते हैं। इनफैक्ट जो बहुत ज़्यादा रेडिकलाइज हो जाते हैं वो मजीद ब्रिगेड, जो कि सुसाइड स्क्वाड की तरह काम करती है, उनको ज्वाइन करते हैं। और इसी मजीद ब्रिगेड ने लगातार इस साल में जनवरी से लेकर के अभी तक में तीसरा अटैक कर दिया है। इसके पहले उन्होंने जनवरी के अंदर में आईएसआई के हेडक्वार्टर पर भी अटैक किया था, जो कि बलूचिस्तान में स्थित था। वहां पर भी बड़ा अटैक किया गया था और ऐसा बताया जा रहा था कि 12 आईएसआई के ऑफिशियल्स को उन्होंने वहां पर मार गिराया था इसी मजीद ब्रिगेड के मिलिटेंट्स ने। अब जो ये बलोच लिबरेशन आर्मी है ये अभी अपना मेन टारगेट बनाए हुए है चाइना के इन्वेस्टमेंट पॉइंट को, और चाइना का मेन इन्वेस्टमेंट पॉइंट इसमें क्या है, ग्वादर है। इसीलिए इन्होंने ग्वादर के ऊपर अटैक किया था। ये एक्चुअल में ऐसा चाहते हैं और ये सही भी है एक जगह पर कि जो चाइना आकर के बाहर की कंट्रियां बलूचिस्तान के अंदर में अपने प्रोजेक्ट्स लगा रही हैं बड़ी मात्रा में, ये लोग अभी कुछ महीनों पहले ही वहाँ पर बड़ी मात्रा में गैस रिजर्व्स मिले बलूचिस्तान के अंदर में, तो चाइना की कंपनी आकर के वहाँ पर गैस का एक्सट्रैक्शन शुरू कर दी है। लेकिन बलोची लोगों को कुछ नहीं मिला। बलोची लोगों को क्या मिला, आज भी वो बिना बिजली के, बिना किसी राइट्स के वहाँ पर जी रहे हैं और बुरा हाल है उन बलोच लोग का, जिसके वजह से उनको बाहर की तरफ पलायन करना पड़ता है। और इसीलिए बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के लोग बड़ी मात्रा में ईरान में भी स्थित हैं और अफगानिस्तान में भी स्थित हैं, और वहाँ बैठ के ये सारे ऑपरेशंस को ये लोग अंजाम देते हैं मजीद ब्रिगेड के थ्रू पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रोविंस में। अब जो ये चाइना का इन्वेस्टमेंट था, इसने ग्वादर को अटैक किया, बट इसमें सवाल ये आ रहा होगा आपको कि ग्वादर के बाद इन्होंने तुरबत को क्यों अटैक किया। अब देखो तुरबत जो है, तुरबत का पूरा जो नेवल स्टेशन बनाया गया है वो एक्चुअल में 2017 में ऑपरेशनल हुआ, और ये आर्टिकल आप देख रहे होंगे कि 2017 में इसको ऑपरेशनल किया गया, और इसको एक्चुअल में ऑपरेशन इसलिए किया गया था क्योंकि ये सीपैक का जो ग्वादर पोर्ट है उसको सपोर्ट देगा एक तरीके से। और इसमें देखो जो नेवल स्टेशन बनाया गया है वो एक्चुअल में तो नेवी के द्वारा बनाया गया, पाकिस्तान की नेवी के द्वारा ऑपरेशनल किया गया है, पर इसका डिफेंस से कोई भी लेना देना नहीं है। इसका पूरा इस नेवल स्टेशन को बनाने का इकोनॉमिक पर्पस है कि सीपैक कॉरिडोर के लिए बड़ी मात्रा में जो चाइनीज़ ऑफिशियल्स आते हैं वो इसको यूज़ कर सकें, इस पूरे नेवल बेस एयर स्टेशन को, और वो अपना काम यहाँ से ईजिली कर सकें, क्योंकि उनको आने में बहुत दिक्कत होती थी। इसी वजह से इसको 2017 में ऑपरेशनल किया गया था। अब लगातार ये अटैक्स जो पूरा बलोच लिबरेशन आर्मी अभी करना शुरू किया है वो दोबारा से इसलिए कर रहा है because दोबारा से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का काम शुरू हो चुका है। सेकेंड राउंड के जो पैसे मिलने थे चाइना से पाकिस्तान को, वो पैसे मिल चुके हैं। अब देखो बलोच लिबरेशन आर्मी की प्रॉब्लम यह है कि जो चाइना से पैसे आ रहे हैं या बाहर की किसी कंट्री से पैसे आ रहे हैं, सारा पाकिस्तान का अपर ऑफिशियल खा जाता है और बलोच लोगों को कुछ भी नहीं मिलता है। और ये चाइनीज़ कंपनियां यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके उस पैसे के बेसिस पर यहाँ से मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करके बलूचिस्तान से बाहर ले जा रही हैं और हम लोगों को कुछ भी नहीं मिलता है। तो इसी चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट को मेनली टारगेट कर रहे हैं अभी ये बलोची मिलिटेंट्स, यानी कि बलोच लिबरेशन आर्मी वाले। और इन्होंने पहले ग्वादर पर अटैक किया, आज तुरबत पर अटैक किया है, और इसकी वजह से चाइना का भी इसमें तुरंत ही रिएक्शन आया है। ग्वादर में भी जब अटैक हुआ था तो चाइना के जी जिनपिंग का बयान इसमें आया था कि he is very very disappointed with Pakistani defence.
अगेन फिर से जब तुर्बत के ऊपर अटैक हुआ है, वहाँ पर चाइनीज़ ऑफिशियल्स भी बड़ी मात्रा में रहते हैं, तब फिर से जी जिनपिंग को बताया जा रहा है कि वो बहुत एंग्री हैं इस पूरे अटैक के ऊपर, और हो सकता है कि पाकिस्तान का जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का पूरा प्रोजेक्ट है वो कहीं ना कहीं उस पर बहुत बड़ा होल्ड लग जाए इस पूरे अटैक की वजह से। तो I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you and have a nice day.